हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। Start your Garments Business का पर्पज यही है, जो लोग स्टार्ट करना चाहिए आप इस चैनल के थ्रू हेल्प की जाए। तो उसी की कड़ी में मैं आज की वीडियो लेके आ गया हूँ। आज की वीडियो में दो fabric है मेरे पास, फोर वे के। अब इसकी बेस्ट quality को कैसे पता करें, क्योंकि सब लोग समझते हैं कि जीएसएम जितना ज़्यादा अच्छा होगा कपड़ा उतना ज़्यादा अच्छा होगा, जबकि ऐसा नहीं है। जीएसएम अच्छा होने से यानी कि जीएसएम ज़्यादा होने से सिर्फ वजन बढ़ जाता है, वजन बढ़ जाता है, उसकी कपड़े की quality से उसका कोई रिलेशन नहीं होता। तो बहुत सारा कंफ्यूजन होता है, क्योंकि हम लोग जब भी दुकान पे जाते हैं यही पूछते हैं कि भाई जीएसएम कितना है, जीएसएम कितना है, और हर दुकानदार जो भी मेरे को कॉल करता है सबसे पहला सवाल यही करता है जीएसएम कितना है, जबकि सवाल कुछ और है। उसी चीज़ का जवाब मैं आज इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले आप fabric को छू के देखिएगा इसमें क्या है। तो इसमें मुझे पता चलता है कि इसमें fabric में वजन ज़्यादा है, यानी कि जीएसएम इसका ज़्यादा रहने वाला है, ये हल्का रहने वाला है। साथ साथ उसको जैसे ही आप फील करेंगे तो एक में रब आएगा, यानी कि इसमें रफ है, यानी कि इसकी सरफेस जो है वो इतनी स्मूथ नहीं है, क्योंकि ये बायोवास नहीं है। जिस जो कपड़ा बायोवास होगा वो वजन में तो हल्का हो जाएगा लेकिन quality बढ़ जाएगी। तो ये रफ फील हो रहा है, यानी कि इसमें खुदरा खुरदरापन महसूस हो रहा है, जबकि इसमें स्मूथनेस है। तो दोस्तों जो भी लोग ये समझते थे जीएसएम ज़्यादा होने से कपड़ा अच्छा होता है, आज के बाद वो लोग ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल गलत है। जिसका बायोवास कपड़ा होगा वो वजन में हल्का होगा, यानी कि जीएसएम उसका हल्का होगा और साथ साथ quality उसकी अच्छी होगी। तो ये जीएसएम अच्छा कपड़ा है, इस जो बायोवास है इसको फीलिंग से हमें पता चल जाता है। तो सबसे पहले आप जब भी दुकान पर जाएं तो सबसे पहले उसको फील कीजिए कि वो कपड़े में बायोवास है या नहीं है, ठीक है। और उसके साथ साथ भी यही होता है, इसमें स्मूथनेस आ जाती है, यानी कि रुआ आने के चांस बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। मैं चांस इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कुछ हद तक रब करने के बाद आ सकता है, जबकि इसमें बहुत तेज़ी से रुआ आएगा। वेट ज़्यादा है, जीएसएम ज़्यादा है, तो इसमें ज़्यादा जल्दी रुआ पकड़ेगा और रुआ के साथ साथ आपका जो fabric है वो ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला है। ये quality वाला fabric है क्योंकि ये माइक्रोवास है और इसके साथ साथ बायोवास है। अब इसकी इतना तो आपको कंफर्म हो गया। अब इसके साथ साथ आपको और चीज़ें भी ध्यान रखनी है, जैसे इसकी जैसे कि फोर वे की स्ट्रेचेबिलिटी स्ट्रेचेबिलिटी सब लोग इस तरीके से खींच के देखते हैं, मैं भी इस तरीके से चेक करता था। इस तरीके से लोग इसको fabric को खींच के पस, खींचना पसंद करते हैं और उसके साथ साथ उसका अंदाज़ा लगाते हैं कि भाई इसमें कितना इलास्टिसिटी है, जबकि इसका सही तरीका यह है कि इसमें कितना परसेंट फ्लेक्सिबिलिटी है। तो उसका तरीका यह है, जैसे कि हमने इधर जैसे कि हमने दस इंच का ले लिया है, ठीक है, दस इंच क्लोथ ले लिया है हमने ये दस इंच, ठीक है। अगर ये ग्यारह होता है तो दस परसेंट इसमें लेकर रहा है, अगर ये बारह होता है तो ये बीस परसेंट हो गया, तेरह है तो ये तीस परसेंट हो गया, चौदह है तो इसमें चालीस परसेंट हो गया, और पंद्रह है तो इसमें पचास परसेंट Lycra हो गया, ठीक है। उसके बाद आ जाता है सोलह है तो साठ परसेंट Lycra हो गया, तो ये इतना ही जाएगा। तो ये इसका जो Lycra है वो सोलह परसेंट है, यानी कि साठ परसेंट इसमें Lycra है। तो इस पता, इस चीज़ से हमें पता चल जाता है, तो इसकी क्वालिटी बेस्ट हो गई। और जबकि यही जो, जो भारी fabric है जिसका जीएसएम भी हाई है, उसका हम चेक करके दिखा देता हूँ, वो इतना नहीं आएगा। इसको करने के बाद भी चालीस परसेंट इसमें Lycra है। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने प्रूफ के साथ जो हमारे पास हल्का कपड़ा है, यानी कि जीएसएम में तो हल्का है लेकिन Lycra उसका बढ़िया है, यानी कि इसमें आपका साठ परसेंट है, इसमें चालीस परसेंट है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे क्योंकि ये टेक्निकल है, इस चीज़ को समझने में थोड़ा वक्त लगता है। आप भी इस तरीके से स्केल रखें और जज करना start करें। तो दोस्तों जैसे कि आपने देख लिया है, जो हल्का fabric, जो हल्का fabric है उसकी क्वालिटी बढ़िया है और जो भारी fabric है उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। उसके साथ साथ क्या क्या चीज़ें जब बन, जब fabric से लोअर बन जाता है तो क्या क्या चीज़ें सामने आ सकती हैं, इसमें रुए की शिकायत आ सकती है, इसमें नहीं आएगी, ठीक है। इसमें कुछ दिन बाद जो है इसका जो Lycra है, जो खिंचाव है वो कम हो सकता है, जबकि इसमें बराबर रहने वाला है। तो ये चीज़ें का आप ध्यान रखिएगा, इसी पे ही पैसे डिपेंड करता है। और यही ही जो हल्का fabric है ये मार्केट में महंगा भी बिकता है और महंगा ही आता है। तो कई बार हम लोग ये सोचते हैं कि महंगा कपड़ा ले आए तो अच्छा होगा, महंगा कपड़ा आ, अच्छा हो, कपड़ा अच्छा होगा, जबकि आपको ये देखना पड़ेगा कि इसमें जो है फिनिशिंग, उसकी जो है स्मूथनेस, उसकी फीलिंग, मैं तो सबसे ज़्यादा नंबर फीलिंग को देता हूँ, उसके बाद अपना इस स्केल को देता हूँ। अगर इस तरीके से आप करेंगे तो एकदम जज कर पाएंगे इस बार का कपड़ा आपका कैसा रहने वाला है। इसी के अकॉर्डिंग मैं सामने वाले से पैसे भी चार्ज करता हूँ। जब मैं मार्केट में लेके जाता हूँ तो जो fabric मेरे पास अच्छा होता है मैं उनको यही समझाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मेरे, क्योंकि मेरे पास दिन में दस कॉल आती हैं, दस के दस यही पूछते हैं कि भाई जीएसएम कितना है, जबकि कोई भी बंदा ये नहीं पूछता कि ये जीएसएम के साथ साथ बायोवाश है या नहीं, या माइक्रो fabric है या नहीं, क्योंकि माइक्रो fabric की क्वालिटी बहुत बढ़िया है, आपकी लाइफ भी बहुत अच्छी रहेगी, फीलिंग अलग से आएगी। उसके तो मैं इतने फ़ायदे बता सकता हूँ कि उस बहुत फ़ायदे होते हैं। जो बायोवाश नहीं होता वो लिमिटेड है, कुछ दिन बाद फीलिंग ही नहीं आएगी तो पहनने वाले का फीलिंग ही खत्म हो जाएगी और उसके साथ साथ रुए टाइप की शिकायत भी आने के चांसेस रहते हैं। तो ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए और जुड़े रहे मेरे चैनल के साथ साथ। Thank you so much.